नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 25 अगस्त, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के स्कूलों और कॉलेजों में चकाचक होंगी प्रयोगशालाएं। शहीद होने पर अब पुलिसकर्मियों के परिवार को मिलेगा इतना मुआवजा। 26 जिलों में October से manual challan होगा बंद। शिक्षा संबंधी समस्याओं के समाधान हेतु इस नंबर पर करें संपर्क। उद्यमी बनने के लिए इस दिन से करें आवेदन। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Ambedkar University Delhi में निकली non-teaching पदों की भर्ती। दिल्ली सरकार के राज्य विश्वविद्यालय डॉक्टर बी आर Ambedkar विश्वविद्यालय दिल्ली ने विभिन्न non-teaching पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट aud.ac.in पर भर्ती सेक्शन में एक्टिव लिंक पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन की आखिरी तारीख 8 सितंबर 2023 निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो सीनियर असिस्टेंट पदों के लिए उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों से किसी भी विषय में स्नातक होना चाहिए और आयु आवेदन की अंतिम तिथि को 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। स्टूडियो असिस्टेंट पदों के लिए बारहवीं के साथ visual art, carpentry, electrical work, performance art में इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरणों को संभालने के क्षेत्र में कम से कम दो वर्ष के अनुभव होने चाहिए। अन्य पदों के लिए योग्यता व भर्ती व के अन्य विवरणों के लिए अधिसूचना जरूर देख ले। इस भर्ती से कुल तीस पदों को भरा जाएगा। बिहार के स्कूलों और कॉलेजों में चकाचक होंगी प्रयोगशालाएं। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के 9000 से अधिक प्लस टू स्कूलों और राज्य के 15 विश्वविद्यालयों और उनके दो सौ पैंसठ अंगीभूत कॉलेजों की प्रयोगशालाओं को नए सिरे से एक्टिव किया जाएगा, जो कि निजी एजेंसियों के द्वारा किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए विभाग की ओर से पेशेवर एजेंसियों से प्रस्ताव मांगा गया है। प्रस्ताव मिलने के बाद उसका परीक्षण सात सितंबर को किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन एजेंसी का चयन किया जाएगा उनके रखरखाव, प्रबंधन और उपकरण तक विभाग की ओर से उपलब्ध कराई जाएंगी। मालूम हो कि एजेंसी का चयन तीन साल के लिए किया जाएगा। शिक्षा विभाग की तरफ से मांगे गए प्रस्तावों में चयनित एजेंसी का प्रयोगशालाओं के लिए नौ हजार से अधिक लैब इंस्ट्रक्टर और एक सौ अस्सी सुपरवाइजर की भी नियुक्ति की जाएगी। वहीं जिन एजेंसियों का चयन किया जाएगा उनकी जिम्मेदारी होगी कि वह संबंधित स्कूल और कॉलेज के शिक्षकों को लैब संचालन की ट्रेनिंग देंगे। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे कशिश जलप्रपात के बारे में। कशिश जलप्रपात राजधानी patna से 170 किलोमीटर दूर बिहार के rohtas जिले के अमझौर पंचायत में स्थित है। यहाँ की प्राकृतिक खूबसूरती अविश्वसनीय है। तरह तरह के पेड़ पौधे, वनस्पति, पक्षियों की चिलचिलाहट, पहाड़ से गिरते पानी की ध्वनि इस जगह को मनोरम और मंत्रमुग्ध बनाते हैं। बारिश के मौसम में बिहार में 200 से ज्यादा जलप्रपात दिखाई देते हैं और कशिश उनमें से एक है। मुगल सम्राट अकबर के दरबार इतिहासकार अबुल फजल द्वारा फारसी भाषा में लिखित पुस्तक एन ए अकबरी में भी इस जगह का उल्लेख किया गया है। जलप्रपात की ऊंचाई लगभग 800 फीट है और इस स्थान की विशेषता है कि कोई भी तीन दिशाओं में पहाड़ से गिरने वाली चार धाराओं को देखा जा सकता है। अरस्तु ने कहा है कि यह सही है जब उन्होंने कहा प्रकृति की सभी चीजों में कुछ अद्भुत है। इस स्थल की सुंदरता कल्पना से परे है और प्रतीत होता है कि प्रकृति परियों की कहानी को बयां करती है। शहीद होने पर अब पुलिसकर्मियों के परिवार को मिलेगा इतना मुआवजा। बिहार सरकार की ओर से राज्य भर के पुलिसकर्मियों के लिए एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत अगर किसी पुलिसकर्मी की ड्यूटी के दौरान मृत्यु हो जाती है तो उनके परिवार वालों को पहले की तुलना में ज्यादा लाभ दिया जाएगा, ताकि वे अपना जीवन थोड़ी आसानी से जी सके। दरअसल अब बिहार सरकार की ओर से आदेश जारी करते हुए कहा गया है कि अब राज्य के पुलिसकर्मियों के शहीद होने पर उनके परिजनों को सरकार की ओर से मुआवजे के रूप में दो लाख रुपए के बजाय पच्चीस लाख रुपए दिए जाएंगे। बता दें कि इस बात की पुष्टि सहायक पुलिस महानिरीक्षक विशाल शर्मा के द्वारा की गई है। मालूम हो कि निर्णय पुलिस महानिदेशक की अध्यक्षता में हुई बैठक में लिया गया और अब इस लाभ से राज्य के करीब एक लाख बीस हजार पुलिसकर्मियों को जोड़ा गया है। mid-day meal संचालन के लिए प्रखंडों में तैनात होंगे साधन सेवी। मध्याह्न भोजन योजना निदेशालय के द्वारा mid-day meal योजना के प्रभावी संचालन में सहयोग करने और उनकी निगरानी करने के लिए तैनात किए जाने वाले साधन सेवी के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, जो कि अंतिम चरण में है। बता दें कि अब हर प्रखंड में साधन सेवी की तैनाती की जाएगी, जिसके बाद हर प्रखंड में कुल दो साधन सेवी तैनात हो जाएंगे, क्योंकि पूर्व में भी प्रखंड में साधन सेवी एक तैनात है। मालूम हो कि इसको लेकर साक्षात्कार आदि की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है और अब मेधा सूची का अंतिम रूप दिया जा रहा है, जो कि आरक्षण के नियम के अनुरूप तैयार की जा रही है। इस संबंध में मिली जानकारी के अनुसार एक सितंबर के पहले सभी प्रखंडों पर साधन सेवी की तैनाती करने का लक्ष्य रखा गया है। छब्बीस जिलों में October से manual challan होगा बंद। एडीजी यातायात सुधांशु कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य के 26 जिलों में October से manual challan को पूरी तरह से बंद कर दिया जाएगा। बता दें कि जिन जिलों में ऐसा होने वाला है उनमें October के प्रथम सप्ताह में nalanda, saran, भोजपुर, दरभंगा, katihar, purnea, munger और गया में manual challan बंद होगा। तो वहीं त्योहार से पहले अन्य बाकी बचे जिले अरवल, अररिया, बांका, बेगूसराय, औरंगाबाद, बक्सर, पूर्वी चंपारण, jamui, lakhisarai, madhubani सहित सभी में manual challan बंद करा दिया जाएगा और फिर हैंड डिवाइस के माध्यम से चालान कटेगा, जिससे कि जुर्माना प्रक्रिया पूरी तरह से पारदर्शी हो जाएगी। मालूम हो कि इन दिनों बिहार में ट्रैफिक नियमों के पालन कराने को लेकर लगातार कार्रवाई की जा रही है और अप्रैल से 10 अगस्त तक बिहार में एक दशमलव पाँच आठ लाख वाहनों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। बिहार के इस बुजुर्ग किसान को सरकार देगी National Award. बिहार के jamui जिले के सुदूर चिनवेरिया गांव के निवासी इक्यासी साल के बुजुर्ग किसान अर्जुन मंडल के द्वारा अपने मेहनत के बदौलत एक ऐसा गार्डन तैयार किया गया है जहां दुर्लभ पौधों का खजाना है। ऐसे में उनके इस कार्य को देखते हुए अब उन्हें भारत सरकार के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के पौधा किस्म और कृषक अधिकार संरक्षण प्राधिकरण की ओर से 12 सितंबर को देश की राजधानी दिल्ली में plant genome saviour farmers reward and recognition राष्ट्रीय पुरस्कार देकर सम्मानित किया जाएगा। बता दें कि प्रदर्शनी 12 से 15 सितंबर तक लगने वाली है, जिसमें किसान अपने औषधीय पौधे की जानकारी देते हुए स्टॉल पर मौजूद रहेंगे। मालूम हो कि अर्जुन मंडल अपनी नर्सरी में 160 से अधिक प्रकार के औषधीय पौधों को तैयार करते हैं।
Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Sanjay Mishra के बारे में। Sanjay Mishra एक भारतीय अभिनेता हैं जो मुख्य रूप से हिंदी सिनेमा और टेलीविजन में अपने काम के लिए जाने जाते हैं और तेलुगु सिनेमा में काम करने के लिए भी जाने जाते हैं। उन्होंने कई अन्य पुरस्कारों और नामांकनों के साथ सात फिल्मों आंखों देखी और वध में अपने प्रदर्शन के लिए दो बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर क्रिटिक्स अवार्ड जीता है। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के पूर्व छात्र उन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे की फिल्म ओह डार्लिंग से अपने अभिनय की शुरुआत की। ये है इंडिया बाद की फिल्मों में राजकुमार और सत्या शामिल है। वह उन्नीस सौ निन्यानवे क्रिकेट विश्व कप के दौरान E S P N Star Sports द्वारा इस्तेमाल किए गए आइकन एप्पल सिंह के रूप में भी दिखाई दिए। उन्हें नाटक और कॉमेडी दोनों शैली की फिल्म निर्माण में उनके प्रदर्शन के लिए जाना जाता है। Sanjay Mishra ने भारत की पहली पीओवी यानी पॉइंट ऑफ व्यू तकनीक को लेकर बनी हिंदी फिल्म राखोस में मुख्य भूमिका निभाई। 26 अगस्त को अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी। राज्य के सभी माध्यमिक प्रारंभिक विद्यालयों में 26 अगस्त 2023 को कक्षा 1, कक्षा 2 और कक्षा 3 के सभी बच्चों के अभिभावकों के साथ अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी का आयोजन किया जा रहा है। इस दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के संबंध में बच्चों को जागरूक करने के लिए गतिविधियां आयोजित की जाएंगी और अभिभावकों को इसके लाभ से अवगत कराया जाएगा। इस दौरान विद्यालय स्तर पर शिक्षकों द्वारा विद्यालय में उपलब्ध पुस्तकालय, प्राथमिक कक्षाओं के शिक्षण अधिगम सामग्री किट का प्रदर्शन किया जाएगा। इसके अलावा अभिभावकगण विद्यालय में होने वाले नवाचार, बच्चों के लिए उपलब्ध सुविधाओं एवं अन्य शिक्षक गतिविधियों का अवलोकन करेंगे। प्रधानाध्यापक एवं शिक्षकों के द्वारा यह प्रयास किया जाएगा कि प्रत्येक अभिभावक से उनके बच्चों के सामान्य उपलब्धि के बारे में चर्चा की जाए। इस क्रम में शिक्षक अभिभावकों को विद्यालय भ्रमण करवाएंगे और फिर उनके सुझाव प्राप्त करेंगे। बच्चों में घर पर पढ़ने की आदत को बढ़ावा देने के लिए शिक्षकों के द्वारा अभिभावकों को प्रेरित किया जाएगा। इस मामले को लेकर कुलपतियों के पास पहुंचा राजभवन से फरमान। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब राजभवन की ओर से बिहार के सभी कुलपतियों को एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि अब विश्वविद्यालय और महाविद्यालय में पढ़ने वाले वो छात्र जिनकी उपस्थिति 75% से कम है, उन्हें परीक्षा में शामिल होने की अनुमति न दी जाए, जब तक छात्र के द्वारा कोई उचित कारण उपलब्ध न करवाया जाए। बता दें कि राज्यपाल के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंगथू के द्वारा कुलपतियों को जारी किए गए पत्र में यह भी कहा गया है कि कई बार ऐसा देखा जा रहा है कि विश्वविद्यालय और महाविद्यालय में विभिन्न परीक्षाओं में सम्मिलित होने के दौरान परीक्षा प्रपत्र जमा करने के समय छात्रों की कक्षा में 75% उपस्थिति नहीं होने के बाद भी उन्हें परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर विश्वविद्यालय और महाविद्यालय के स्तर से दिया जा रहा है। इसी को देखते हुए राजभवन की ओर से यह आदेश जारी किया गया है। शिक्षा संबंधी समस्याओं के समाधान हेतु इस नंबर पर करें संपर्क। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षा संबंधी समस्याओं के समाधान हेतु आम जन के लिए राज्य स्तर पर एक केंद्रीयकृत कमांड एंड कंट्रोल सेंटर स्थापित किया गया है, जिसके अंतर्गत राज्य के विद्यालयों में किसी भी प्रकार की समस्या उत्पन्न होती है तो उसके लिए विभाग की ओर से जारी किए गए टोल फ्री नंबर एक चार चार एक सात या एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच चार चार एक सात पर कॉल कर समस्या को बताया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग के द्वारा जारी किए गए इस दो नंबर पर आप विद्यालयों के पठन पाठन से संबंधी कोई भी शिकायत पूर्वाह्न साढ़े नौ बजे से लेकर अपराह्न छह बजे तक दर्ज करा सकते हैं, जिसके बाद विभाग की ओर से आपके शिकायत को दूर करने की कोशिश की जाएगी। रिश्वत लेते थानाध्यक्ष को निगरानी ने रंगे हाथ पकड़ा। इन दिनों निगरानी विभाग के द्वारा रिश्वत लेने वाले अधिकारियों पर कड़ी सख्ती बरती जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि एक बार फिर से निगरानी विभाग की टीम के द्वारा थानाध्यक्ष को रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। मालूम हो कि यह मामला औरंगाबाद से जुड़ा हुआ है, जहाँ patna से पहुंची निगरानी टीम के द्वारा औरंगाबाद जिले के उपहारा थानाध्यक्ष आनंद कुमार गुप्ता को उपहारा थाना क्षेत्र के हमीदनगर गाँव निवासी सनोज कुमार से बीस हजार रूपए रिश्वत लेने के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया गया। इस मामले को लेकर मिली जानकारी के अनुसार थाना क्षेत्र में एक लड़की के अपहरण का मामला सामने आया था, जिसमें दर्ज प्राथमिकी से तीन आरोपितों का नाम हटाने के लिए पैसे की डिमांड की थी। इसी पैसे को लेने के लिए थानाध्यक्ष ने सनोज को बुलाया था, लेकिन सनोज ने इसकी जानकारी निगरानी को दे दी। उद्यमी बनने के लिए इस दिन से करें आवेदन। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो उद्यमी बनने का सपना देखते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। दरअसल बहुत जल्द ही आपका सपना सच हो सकता है। बता दें कि बिहार सरकार के द्वारा चलाई जा रही मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है, जिस पर आवेदन कर बिहार के लोग उद्यमी बनने के अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। आईपीआरडी बिहार के द्वारा ट्वीट कर दी गई जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री उद्यमी योजना दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत नए आवेदन लेने की शुरुआत 15 सितंबर से की जाने वाली है, जो कि 30 सितंबर तक चलेगी। वहीं लाभार्थियों की संख्या, वर्ग, न्यूनतम योग्यता, प्राथमिकता आदि की जानकारी 1 सितंबर 2023 को दी जाएगी। बिहार ने अरुणाचल की परियोजनाओं से मांगी 2000 मेगावाट बिजली। सूबे के ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव के द्वारा केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह को एक पत्र लिखा गया है और कहा गया है कि केंद्र सरकार के द्वारा हरित ऊर्जा के लिए बड़ा कदम उठाया गया है। अरुणाचल में 11,500 मेगावाट जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण करने केंद्र केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों द्वारा अरुणाचल सरकार के सतत समझौता किया गया है, जो कि एक सराहनीय प्रयास है। केंद्र के नियमानुसार राज्य को कुल खपत का सत्रह फीसदी गैर परंपरागत ऊर्जा भी खपत करना है। अभी बिहार में अनुबंधित जल विद्युत उपलब्धता लगभग आठ फीसदी है। अरुणाचल प्रदेश में बनने वाली आगामी जल विद्युत परियोजनाओं से आवंटन प्राप्त करने के लिए बिहार इच्छुक है। साथ ही कुल खपत में हरित और स्वच्छ स्रोत को सुरक्षित करने व बढ़ाने की भी इच्छा है। इसलिए बिहार सरकार अरुणाचल प्रदेश में बनने वाले आगामी बारह जल विद्युत परियोजनाओं से दो हजार मेगावाट पनबिजली का कोटा निर्धारित करने की मांग करता है। राज्य सरकार को भरोसा है कि केंद्र सरकार सकारात्मक निर्णय लेते हुए बारह पनबिजली परियोजनाओं में से बिहार को दो हजार मेगावाट बिजली आवंटित करेगी।
जमीन के बदले नौकरी मामले में सीबीआई एक और सप्लीमेंट्री चार्जशीट करेगी दाखिल। बीते दिन जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई की गई, जिसमें सीबीआई के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि अलग अलग जोन को लेकर अभी जांच जारी है और इस मामले में एक और चार्जशीट दाखिल की जाएगी जो सभी जोन के जांच से जुड़ी होगी। बता दें कि सीबीआई की ओर से कोर्ट से सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल करने के लिए समय की भी मांग की गई, जिस पर कोर्ट की ओर से कहा गया कि अगर आप इस मामले पर एक साल बाद चार्जशीट दायर करेंगे तो क्या तब तक यह मामला रुका रहेगा। इसके जवाब में सीबीआई की ओर से कोर्ट को कहा गया कि चार्जशीट दाखिल करने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन एग्जैक्ट कितना समय लगेगा वह अभी बता नहीं सकते। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई राउज कोर्ट में एक सितंबर को की जाएगी। बिहार के कई जिलों में बारिश के आसार। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में प्रदेश के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार अगले तीन दिनों तक प्रदेश में बारिश होने की संभावना है। हालांकि विभाग ने यह भी कहा है कि शनिवार के बाद से प्रदेश में बारिश की रफ्तार में कमी देखी जा सकती है। इधर मौसम विभाग की तरफ से पच्चीस अगस्त को लेकर जारी अपडेट के अनुसार आज पश्चिम चंपारण, गोपालगंज, saharsa, madhepura, purnea, supaul, अररिया, saran और vaishali जिले में एक से दो स्थानों में भारी बारिश होने की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं kishanganj, purnea, अररिया और katihar जिलों के एक या दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इंडिया की मुंबई बैठक में जारी होगा विपक्षी गठबंधन का लोगो। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कई कोशिशों के बाद गठित हुई विपक्षी दलों की इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक मुंबई में इकतीस अगस्त और एक सितंबर को होने वाली है, जिसमें देश के पांच मुख्यमंत्रियों के साथ छब्बीस राजनीतिक दलों के अस्सी नेताओं के शामिल होने की संभावना है। बता दें कि मुंबई में होने वाली इस तीसरी बैठक में इंडिया का लोगो जारी किया जा सकता है, जो कि चल रही खबरों के अनुसार बेहद ही खास होगा और देश को एक खास किस्म का संदेश देने का काम करेगा। बता दें कि मुंबई में होने वाले इस बैठक को लेकर एमवीए नेताओं का कहना है कि बैठक के एजेंडे को दिल्ली में अंतिम रूप दिया जा चुका है। वहीं न्यूनतम साझा कार्यक्रम का मसौदा तैयार करने और इंडिया गठबंधन के लिए संयोजक नियुक्त करने पर भी चर्चा होने की संभावना है। इस शर्त पर भाजपा को समर्थन देंगे मुकेश सहनी। बीते दिन बिहार की राजधानी patna में विकासशील इंसान पार्टी प्रमुख मुकेश सहनी के द्वारा कहा गया कि अगर बीजेपी की ओर से निषाद आरक्षण लागू कर दिया जाता है तो हम एनडीए का समर्थन करेंगे। उन्होंने इस दौरान दावा करते हुए कहा कि आज हमारी ताकत है कि संकल्प यात्रा से दिल्ली की कुर्सी हिलने लगी। अब यह तय करना है कि जो हमारी सुनेगा उसकी हम सुनेंगे और जो हमारी नहीं सुनेगा उसकी हम नहीं सुनेंगे। उन्होंने कहा कि अधिकार लेने के लिए संघर्ष करेंगे, लड़ेंगे, गिरेंगे और फिर खड़े होंगे और फिर लड़ेंगे, लेकिन निषाद के लिए आरक्षण लेकर रहेंगे। वे बिहार में राजनीति करने के लिए नहीं बल्कि समाज में बदलाव के लिए आए हैं।
नितिन गडकरी की कार में सवार हुए तेजस्वी यादव, खास बिंदुओं पर हुई बात। बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा दिल्ली में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात की गई। इस दौरान तेजस्वी यादव ने नितिन गडकरी की खास कार में सवारी भी की। दरअसल गडकरी के द्वारा तेजस्वी यादव को अपनी खास कार में बिहार भवन भेजा गया। बता दें, गडकरी का यह कार इसलिए इतना खास है क्योंकि यह केवल टेस्टिंग लेवल पर ही उपलब्ध है और यह हाइड्रोजन कार है। मालूम हो कि इस मुलाकात में तेजस्वी यादव के द्वारा नितिन गडकरी के सामने कई मांगों को रखा गया। उन्होंने बिहार में भी एक्सप्रेसवे के न होने की बात कही। उनके बीच यह मुलाकात करीब एक घंटे तक चली। मुलाकात के बाद तेजस्वी यादव के द्वारा कहा गया कि केंद्रीय मंत्री डेवलपमेंट को लेकर बहुत पॉजिटिव रहते हैं, उनसे मुलाकात हुई है। बिहार के कई प्रोजेक्ट को लेकर बात हुई है। कई प्रोजेक्ट ऐसे भी हैं जो ग्यारह बारह साल से रुके हुए हैं, उन सभी को फिर से शुरू करने को लेकर भी बातचीत की गई है। प्रैक्टिस मैच में अय्यर ने खेली एक सौ निन्यानवे रन की पारी। एशिया कप 2023 से पहले श्रेयस अय्यर अपनी फिटनेस दमदार प्रदर्शन किया है। बेंगलोर में खेले गए एक प्रैक्टिस मैच में अय्यर ने 38 ओवर तक बल्लेबाजी करते हुए एक सौ निन्यानवे रन की पारी खेली। इसके अलावा 50 ओवर तक फील्डिंग भी की। ऐसे में श्रेयस अय्यर की वापसी यकीनन भारतीय टीम के लिए अच्छी खबर रही है। अय्यर के फिट घोषित होने के बाद भारतीय क्रिकेट को काफी राहत मिली। भारत अपने एशिया कप अभियान की शुरुआत 2 सितंबर को चीन प्रतिद्वंदी पाकिस्तान के खिलाफ करेगा। वहीं टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार पीठ की चोट से वापसी करते हुए राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी में अय्यर ने 18 अगस्त को एक अभ्यास मैच में हिस्सा लिया। दाएं हाथ के बल्लेबाज ने सिमुलेशन गेम में कुल 38 ओवर तक बल्लेबाजी की। इसके बाद 50 ओवर की फील्डिंग की। बीसीसीआई सूत्र ने बताया कि अय्यर ने प्रैक्टिस मैच में एक सौ निन्यानवे रन बनाए। उसी के बाद श्रेयस को सोमवार 21 अगस्त को एशिया कप के लिए 17 सदस्यीय टीम में शामिल किया गया। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। ब्रिटिश इंडिया आर्मी में सेवाएं दे रहे सात भारतीयों को 1917 में पहली बार किंग्स कमीशन मिला। सर एडमंड हिलरी का सागर से हिमालय अभियान हल्दिया बंदरगाह से 1977 को शुरू हुआ। मध्य प्रदेश सरकार ने 2008 में वर्ष 2008-9 के लिए सरकारी स्कूलों के सभी छात्रों को बीमा कराने का अनुरोध किया। पांचवी लोकसभा के सदस्य बाबूराव काले का जन्म 1926 को हुआ था। ग्यारहवीं लोकसभा की सदस्य लुइस स्लेरी का जन्म 1948 को हुआ था। अभिनेता एवं नेता विजयकांत का जन्म 25 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध साहित्यकार तथा राष्ट्रसेवी हरिभाव उपाध्याय का निधन उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। प्रसिद्ध उर्दू कवि अहमद फराज का निधन 2008 को हुआ था। वायरल में आज हम बात करेंगे चंद्रयान तीन और इसरो के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे चंद्रयान तीन और इसरो के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि क्या आपको कोई इंस्टाग्राम अकाउंट चंद्रयान तीन और इसरो पर अपडेट पोस्ट करते हुए मिला। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि ये खाते इसरो से संबंध नहीं है। इंस्टाग्राम पर इसरो का आधिकारिक अकाउंट I S R O dot D O S है।
यूट्यूब में जल्द आप गुनगुना कर ढूंढ पाएंगे अपना मनपसंद गाना। यूट्यूब एक नए फीचर पर काम कर रहा है जिसकी मदद से आप अपने मनपसंद गाने को गुनगुना कर ढूंढ पाएंगे। इस फीचर के बारे में जानकारी कंपनी ने अपने YouTube test features and experiments page पर दी है। फिलहाल इस फीचर को वही लोग एक्सेस कर सकते हैं जो इनके पास एक्सपेरिमेंट पेज का राइट है। नए सॉन्ग सर्च फीचर के तहत यूजर को सबसे पहले सॉन्ग सर्च करने के लिए गाने की ट्यून या कोई लाइन तीन से चार सेकंड के लिए गुनगुनानी होगी। इसे सबमिट करने के बाद यूट्यूब उस गाने को खोजेगा और आपके सामने पेश करेगा। फिलहाल यह फीचर टेस्टिंग फेज में है, इसलिए हो सकता है कि ये अभी सही से काम न करे, लेकिन कंपनी इसे परफेक्ट बनाने पर काम कर रही है ताकि लोगों को सर्च एक्सपीरियंस आसान बनाया जा सके। सरल भाषा में आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे अभी आप वॉइस सर्च करते हैं, कुछ ऐसा ही नए फीचर में भी कर पाएंगे। छब्बीस अगस्त को इसरो की चंद्रयान तीन टीम से पीएम मोदी करेंगे मुलाकात। तेईस अगस्त को चंद्रमा के साउथ पोल पर चंद्रयान तीन को सफलतापूर्वक उतार कर भारत ने इतिहास रच दिया है और इसी के साथ भारत ऐसा करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। इसी को लेकर अब 26 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेंगलुरु जाने वाले हैं, जहां वे चंद्रयान तीन की टीम को विशेष बधाई देंगे। बता दें कि PM Modi new BEL road स्थित इसरो मुख्यालय में इसरो प्रमुख सोमनाथ सहित देश के स्पेस वैज्ञानिकों और चंद्रयान तीन टीम का हिस्सा रहे अन्य लोगों से मिलेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में पीएम मोदी पंद्रहवें ब्रिक्स सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए दक्षिण अफ्रीका गए हुए हैं। वहीं आज वे ग्रीस जाने वाले हैं और फिर ग्रीस से लौटते वक्त नरेंद्र मोदी बेंगलुरु जाएंगे, जहां वे चंद्रयान तीन की सफलता के लिए इसरो के वैज्ञानिकों को बधाई देंगे और साथ ही चंद्रयान तीन के लिए काम करने वाले वैज्ञानिकों को सम्मानित भी करेंगे। चंद्रयान तीन मिशन पर मिशन मंगल के निर्देशक ने किया फिल्म निर्माण का ऐलान। चंद्रयान तीन की सफलता के बाद इस अभियान को लेकर बॉलीवुड में फिल्म बनाने की होड़ लग गई है। हालांकि अब तक किसी के द्वारा यह ऐलान नहीं किया गया है कि यह फिल्म किसके द्वारा बनाई जाएगी या कब बनाई जाएगी, लेकिन मिशन मंगल बनाने वाले डायरेक्टर जगन शक्ति के द्वारा एक अखबार को दिए गए इंटरव्यू में ऐलान किया गया है कि वह चंद्रयान तीन पर फिल्म बनाएंगे। उन्होंने कहा कि वह इस मौके को जाने नहीं देंगे। इस वक्त फिल्म की कहानी पर विचार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कहानी तय करने से पहले अपनी बड़ी बहन से इनपुट लूंगा, जो इसरो में सीनियर साइंटिस्ट है। उम्मीद करता हूं कि मिशन मंगल की टीम के साथ ही चंद्रयान तीन पर भी फिल्म बनाऊं। इसके अलावा मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मुंबई के Indian Motion Picture Producers Association, Producers Guild of India और Indian Film and Television Producers Council के कार्यालयों में विभिन्न निर्माताओं और प्रोडक्शन हाउस के द्वारा भी फिल्म के नाम को रजिस्टर कराने के लिए आवेदन दिया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कौन सा राज्य सरकार एनईपी 2020 को खत्म करके नई शिक्षा नीति बनाएगी? Option A Bihar, option B Tamil Nadu, option C Karnataka, option D Assam.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कर्नाटक। अगला सवाल, हाल ही में सिंगापुर मैथ ओलंपियाड में तिरुपति के राजा अनिरुद्ध श्रीराम ने कौन सा पदक जीता? ऑप्शन ए स्वर्ण, ऑप्शन बी रजत, ऑप्शन सी कांस्य, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रजत। अगला सवाल, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार किस शहर में मंदिर संग्रहालय बनाएगी? Option A Ayodhya, option B Meerut, option C Lucknow, option D Agra. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अयोध्या। अगला सवाल, राजनीति रत्नाकर पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन है? Option A Chandeshwar, option B Vidyapati, option C Jyotirishwar, option D Hari Brahmadev. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चंदेश्वर। अगला सवाल, कौटिल्य के पुस्तक अर्थशास्त्र किस विषय पर आधारित है? ऑप्शन ए आर्थिक संबंध, ऑप्शन बी शासनकाल के सिद्धांत और अभ्यास, ऑप्शन सी विदेश नीति, ऑप्शन डी धन संचय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी शासनकाल के सिद्धांत और अभ्यास। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है एच के शर्मा, रंजीत मिश्रा, रामनबी मांझी, रामचंद्र सिंह, बाबूलाल मरांडी, मंटू मांझी, वेद प्रकाश सिंह, सदुल्लाह पलवी, सलीम अंसारी, प्रहलाद कुमार, मोहम्मद फिरोज आलम, धनुप्रिया, प्रयाग सिंह, विजय कुमार मंडल, नुन्नू गोलू कुमार, रवि रंजन कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ बिहार सरकार को आपके अनुसार क्या कदम उठाना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।